Hello Dosto, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ Intraday टिप्स एंड रिकमेंडेशन के साथ दोस्तों आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों डेली बेसिस की तरह आज भी मैंने दो बेहतरीन स्टॉक लेके आया हूं जो कल की डेट में आप लोगों को Intraday में काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस करके देने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, आप लोगों को प्रॉपर टेक्निकल व्यू के अकॉर्डिंग ये स्टॉक सजेस्ट किए जाएंगे। ठीक है, तो आप उस टेक्निकल व्यू को अच्छे से समझिएगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर कुछ ना कुछ चीज़ें आप लोगों को सीखने को मिल सकती है और आपने आप लोगों का नॉलेज भी यहाँ पर क्या हो सकता है, अर्न हो सकता है। मतलब दोस्तों आप लोगों के लिए ये भी ये जो वीडियो है ये एक एजुकेशन पर्पस से है और एक नॉलेजेबल पर्पस से देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले यही बोलूंगा, अगर आप लोगों ने Profit guru channel को फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करके जाइए दोस्तों। वीडियो पसंद आ रहा वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा और नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों UPSTOX, ANGEL BROKING और ALICE BLUE का डीमेट अकाउंट का लिंक दिया है, वहां पर जाइए, फ्री में demat account open करिए और हमारे साथ Nifty, Banknifty stock option में भरपूर ट्रेडिंग करिए। तो दोस्तों सबसे पहले आपको मार्केट अपडेट दे देता हूं। तो आप देख सकते हो मार्केट में जो आज भी गिरावट हमें देखने को मिली थी, then उसके बाद मार्केट जब क्लोज हुआ तो एक अच्छी खासी रिकवरी देके क्लोज हुआ है लगभग पंद्रह हज़ार चार सौ पिचहत्तर रुपये के लेवल के आसपास, जहां पर कल मार्केट क्लोज हुआ था, आज, आज सेम ही प्राइस पे मार्केट क्लोज हुआ है। ठीक है, देखें आज की डेट में करीबन सत्ताईस स्टॉक ऐसे थे जो पॉजिटिव थे और तेईस स्टॉक हमें नेगेटिव देखने को मिले, जिसमें से टॉप गेनर की लिस्ट यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, टॉप लूजर की लिस्ट भी यहाँ पर देख के चल सकते हो। ठीक है, तो इन्हीं में से दो बेहतरीन स्टॉक है आप लोगों के लिए जो कल के डेट में आप लोगों को काफ़ी जोरदार परफॉर्मेंस करके देने वाले हैं। तो चलिए जो फर्स्ट स्टॉक है उसके ऊपर चलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो रिलायंस इंडस्ट्री का आप लोगों के लिए फर्स्ट स्टॉक है, क्योंकि दोस्तों ये स्टॉक में कंटिन्यू तीन से चार दिन से तेजी देखने को मिली है और आज जाके ये स्टॉक अपने बाईस सौ रुपये के लेवल पे ऊपर क्लोज हुआ है और उसको होल्ड करके। ठीक है, तो आज की अगर तेजी देखें तो दोस्तों ये स्टॉक बाईस सौ सात रुपये पे क्लोज हुआ है, लगभग डेढ़ परसेंट से ज़्यादा की तेजी। प्रीवियस क्लोज था इक्कीस सौ अड़सठ रुपये नब्बे पैसे। गैप डाउन ओपनिंग होता है सबसे पहले आप देख सकते हो इक्कीस सौ सत्तावन रुपये पे, हाई लगाता है बाईस सौ नौ रुपये पचास पैसे और लो लगाता है इक्कीस सौ सत्तावन रुपये। मतलब जो ओपन हुआ सेम वही स्टॉक का लो देखने को मिला और एक नया हाई देखने को मिला स्टॉक में। ठीक है, अगर मैं वॉल्यूम की भी बात करता हूं तो वॉल्यूम भी दोस्तों का इस स्टॉक में डबल से अब आने लगा है, रोज इतना ही क्वांटिटी ट्रेड हो रहा है। आप देख सकते हो एक करोड़ तेरह लाख क्वांटिटी आज ट्रेड हुआ। बावन बिग का हाई अभी भी काफ़ी दूर है और बावन बिग का लो भी आप यहाँ पर देख के चल सकते हो। उसी के साथ साथ दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हो जो स्टॉक है, स्टॉक का आज का अगर हम देखें डिलीवरी पैटर्न तो आप देख सकते हो डिलीवरी पैटर्न है अड़तालीस परसेंट का, क्वांटिटी अगर आप देखेंगे चौवन लाख साठ हज़ार देखने को मिल रही है। मतलब दोस्तों रिलायंस का जो आज का Intraday का परफॉर्मेंस देखने को मिला है वो काफ़ी शानदार देखने को मिला है, खास करके दोस्तों डिलीवरी पैटर्न जो देखने को मिला है उसके अकॉर्डिंग। अब चलते हैं दोस्तों इसके टेक्निकल व्यू पे क्या मोमेंटम मिलेगा ये देख लेते हैं और सीख लेते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर आप देख से, देख सकते हो रिलायंस का चार्ट पैटर्न हमने आप लोगों के सामने ओपन किया है, पंद्रह मिनट का कैंडल आप लोगों के सामने ओपन है, ठीक है। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ मैं दिखाता हूँ जो हर चार्ट पे आप लोगों को देखने को मिलेगी, ठीक है। ये देखिए, ये मैं आपको इकतीस तारीख का चार्ट पैटर्न मतलब सोमवार का अपडेट कर रहा हूँ। सबसे पहले ये तेज़ी देखिए, ये अच्छी खासी तेज़ी आती है लगभग दोस्तों उन्नीस सौ नब्बे रुपये के लेवल के आसपास, जो करीबन दोस्तों ये तेज़ी हाई लगा देती है लगभग इक्कीस सौ पचास रुपये के लेवल तक। अब देखिए प्रॉफिट बुकिंग आई, बाइंग हुआ, ठीक है, ये चीज़ आप देख के चलिएगा। देन उसी के साथ साथ अगर मैं आप लोगों को बताता हूँ तो यहाँ पर भी सेम वही देखने को मिल रहा है, क्या, ठीक है, बाइंग, प्रॉफिट बुकिंग, फिर बाइंग, वहाँ पर भी सेम वही देखने को मिला, यहाँ पर भी वही देखने को मिल रहा है, ठीक है। देन उसके बाद क्या होती है, यहाँ पर आप देखिए बाइंग आती है, प्रॉफिट बुकिंग आती है और बाइंग आती है और एक बड़ी सी बाइंग आ जाती है। बड़ी सी बाइंग आती है तो जो इसका इंपॉर्टेंट लेवल था बाईस सौ रुपये का दोस्तों, वो हमें ब्रेक होते हुए देखने को मिलता है। तो यह हमारे लिए अब इंटरेस्टिंग हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर चार्ट पे कुछ इतना ऐसा नहीं लग रहा है कि दोस्तों ज़्यादा कुछ रिसर्च करना पड़ेगा, कहाँ पर सपोर्ट है कहाँ पर रजिस्टेंस है। सीधा सीधा फंडा देखने को मिला है दोस्तों कि स्टॉक में एक ही जगह पे ज़्यादा बार ट्रेडिंग होते देखने को मिली है। ये लेवल स्टॉक का अगर देखें इक्कीस सौ पचास, ठीक है, ये लेवल पे से स्टॉक कहाँ आता है, नीचे आता है, फिर ऊपर जाता है, कहाँ तक जाता है, बाईस सौ रुपये, मतलब टिक बिल्कुल भी नहीं पाता है। उसके बाद प्रॉफिट बुकिंग आती है, कहाँ तक आती है, लगभग दोस्तों इक्कीस सौ पचास रुपये के लेवल तक। फिर स्टॉक ऊपर जाता है, कहाँ तक जाता है, इक्कीस सौ अस्सी, इक्कीस सौ नब्बे, मतलब उसकी इच्छा ही नहीं हो रही थी कि बाईस सौ रुपये का लेवल ब्रेक कर दो। फिर क्या हो जाती है, प्रॉफिट बुकिंग आ जाती है, कहाँ तक आ जाती है, एक बार फिर से इक्कीस सौ साठ, इक्कीस सौ पचपन रुपये के लेवल तक। देन उसके बाद अगर देखा जाए तो एक बार फिर से बाइंग होती है, और वो बाइंग होती है तो कहाँ तक होती है दोस्तों, आप देखेंगे तो इक्कीस सौ अस्सी रुपये के लेवल तक। जो यहाँ पर हाई था वो यहाँ पर हाई लग रहा, फिर लो वही सेम आप देखें तो यहाँ पर जाके ये लेवल ब्रेक हुआ है, तो इस लेवल पे दोस्तों ज़्यादा हमें कॉन्फिडेंस बिल्ड हुआ है कि हाँ अब स्टॉक में एक अच्छी खासी तेज़ी हमें एक से दो दिन और देखने को मिल सकती है। जब तक इसमें प्रॉफिट बुकिंग नहीं चालू होती है जब तक दोस्तों मार्केट में भी हमें थोड़ी अच्छी तेज़ी देखने को मिलेगी। तो चलिए target and stop loss update करता हूँ। तो दोस्तों आशा करता हूँ आप लोगों को यहाँ पर कुछ चीज़ें देखने को मिलेगी, कुछ चीज़ें सीखने को मिलेगी, क्योंकि कभी-कभी दोस्तों रिसर्च है ना बहुत छोटे टाइम फ्रेम में हो जाती है, एक से दो मिनट में होके निकल जाती है, ठीक है। देन उसके बाद आप लोगों को अब यहाँ पर लेवल अपडेट करता हूँ तो प्रॉपर नोट डाउन करिएगा। तो दोस्तों अगर कल की डेट में हम अगर स्टॉक को बाय करते हैं, ठीक है, तो लगभग बाईस सौ दस रुपये से बाय करेंगे। ये स्टॉक का कल की डेट का और आज की डेट से हाई होने वाला है, क्योंकि आज की डेट में ये लो है, हाई है, ठीक है, उससे भी ऊपर से हम स्टॉक को बाय करेंगे। टारगेट की अगर मैं बात करता हूँ तो लगभग दोस्तों बाईस सौ बाईस, मतलब आप लोगों के लिए 12 पॉइंट का टारगेट रहने वाला है रिलायंस का, बाय करना है। बाकी नीचे डिस्क्रिप्शन में तो दोस्तों ANGEL BROKING का लिंक दिया हुआ है, UPSTOX का लिंक दिया है, ALICE BLUE का लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जाइए, फ्री में demat account open करिए और हमारे साथ प्रीमियम टेलीग्राम में ऐड होकर Nifty Banknifty stock option में भरपूर ट्रेडिंग करिए। और नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया टेलीग्राम का, उसको भी फ्री ऑफ कॉस्ट ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोगों को Nifty Banknifty stock option में भरपूर ट्रेडिंग कराया जाता है, ठीक है। और आप लोगों को अगर मैं एसएल की बात करता हूं तो दोस्तों आप एसएल लेके चलिएगा बाईस सौ तीन रुपये का, मतलब आप लोगों के लिए सात पॉइंट का एसएल है और लगभग बारह पॉइंट का आप लोगों के लिए यहाँ पर टारगेट है। रिलायंस को कल की डेट में क्या करना है, बाय करके चलना है। अब अपन चलते हैं सेकेंड स्टॉक के ऊपर। तो दोस्तों आप लोगों के लिए सेकंड स्टॉक है पिरामल इंटरप्राइजेशन लिमिटेड, जिसे हम पीईएल के नाम से भी जानते हैं। आज ये स्टॉक में हमें करीबन दोस्तों ढाई परसेंट की तेजी देखने को मिली, अठारह सौ इकतालीस रुपये पचास पैसे पे क्लोज हुआ है। प्रीवियस क्लोज था दोस्तों सत्रह सौ छियानवे रुपये पंचानवे पैसे। स्टॉक ओपन होता है अठारह सौ रुपये पे, मतलब गैप अप ओपनिंग जरूर लेता है। हाई लगाता है अठारह सौ पैंतालीस रुपये चालीस पैसे और लो लगाता है अठारह सौ रुपये का। जो ओपन स्टॉक का वो हमें क्या देखने को मिल रहा है, लो देखने को मिल रहा है, मतलब अच्छा खासा मोमेंटम। वॉल्यूम बहुत कम देखने को मिलता है दोस्तों, मात्र नौ लाख अट्ठाईस हजार क्वांटिटी का, बावन बिग का हाई, बावन बिग का लो आप यहाँ पर देख के चल सकते हो। देन उसी के साथ साथ आप देख सकते हो दोस्तों आज का डिलीवरी पैटर्न क्या देखने को मिल रहा है, लगभग पच्चीस दशमलव बयालीस लाख क्वांटिटी का। क्वांटिटी अगर आप देखेंगे तो दो लाख उनचालीस हज़ार सात सौ बावन क्वांटिटी देखने को मिल रही है, मतलब स्टॉक का जो मोमेंटम है आज के दिन अच्छा खासा देखने को मिला है। अब इसके टेक्निकल व्यू पे चलते हैं, क्या मोमेंटम मिलेगा कल के लिए ये देख लेते हैं। तो दोस्तों आप यहां पर देख सकते हो पीईएल का चार्ट पैटर्न आप लोगों के सामने देखने को मिल रहा है। इकतीस तारीख का चार्ट हम लोग आप लोगों को अपडेट कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए जब ये लो प्राइस हमें देखने को मिला था लगभग दोस्तों छब्बीस सत्ताईस तारीख का, ठीक है, तो ये लो प्राइस था दोस्तों लगभग सत्रह सौ बीस सत्रह सौ तीस रुपये का, ठीक है, ये हमें देखने को मिल रहा था। वहाँ से इकतीस तारीख को तेजी आती है, ठीक है, तेजी आती है तो वो तेजी दोस्तों कहाँ तक जाती है, लगभग अट्ठाईस सौ बीस अट्ठाईस सौ पच्चीस रुपये के लेवल तक, यहाँ पर आप देख सकते हो। लेकिन वो उसको होल्ड बिल्कुल भी नहीं कर पाते। यहाँ पर देखिए ये जो शार्पली मूवमेंट आया था उसी पैटर्न से दोस्तों स्टॉक में क्या एक प्रॉफिट बुकिंग आती लगभग अठारह सौ रुपये के लेवल तक। मतलब दोस्तों स्टॉक अठारह सौ रुपये के लेवल के आसपास है ना काफ़ी दिन घुमा है, आप देख सकते हो इकतीस तारीख के दिन तो पूरा घुमा, ठीक है, क्लोजिंग भी उसी लेवल पे दी थी। एक तारीख मतलब दोस्तों कल की डेट आती है, कल की डेट में गैप अप ओपनिंग लेता है स्टॉक, हाई लगाता है दोस्तों करीबन अठारह सौ तीस अठारह सौ चालीस रुपए का। देन कंटिन्यू यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आती है और वो प्रॉफिट बुकिंग कहाँ तक आ जाती है, लगभग दोस्तों सत्रह सौ सत्तर रुपये के लेवल तक। बहुत बड़ी यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग आती है। ऑलमोस्ट अगर देखा जाना दोस्तों तो साठ से सत्तर पॉइंट की प्रॉफिट बुकिंग आती है। जैसे तैसे रिकवरी करता है स्टॉक, ठीक है, बड़ी सी गिरावट के बाद, ठीक है, पूरा वॉल्यूम हट जाता है, जो सेलिंग प्रेशर था वो पूरा हट जाता है, ठीक है। देन उसके बाद ऑब्वियसली बात है कि बाइंग होगी। बाइंग होने के बाद अगर आप देख रहे हैं तो यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरीके से स्टॉक ऊपर जा रहा है, ठीक है, लेकिन उसको अठारह सौ रुपये का जो लेवल था उसको ब्रेक नहीं किया, फिर अठारह सौ रुपये के लेवल पे नीचे आया। मतलब एक इंपॉर्टेंट लेवल पता चल गया था अठारह सौ रुपये का। ये लेवल ब्रेक होता है, एक नई कैंडल बनती है, उसको होल्ड कर पाती है तो ही स्टॉक ऊपर जाएगा। तो यहाँ पर देखिए आज की डेट में क्या हुआ, अठारह सौ रुपये के लेवल के आसपास तो ओपन ही हुआ। तो ओपन होने के बाद अगर तुरंत ही गिर जाता ना दोस्तों वो अठारह सौ रुपये के लेवल से, तो क्या होता, फिर एकदम एक बार अठारह सौ रुपये का लेवल यहाँ पर क्या करता, ब्रेक नहीं कर पाता। लेकिन दोस्तों दो तारीख के दिन अगर आप देखेंगे तो आपको क्या देखने को मिला, देखिए आपको देखने को मिल रहा है स्टॉक में थोड़ी सी बाइंग आती है, वो बाइंग कहाँ तक जाती है, लगभग 1820 1825 रुपये के लेवल से। मतलब स्टॉक उसको होल्ड नहीं कर पाता और गिरावट आ जाती है। गिरावट कहाँ तक आती है, एकदम ये लोअर पॉइंट देखने को मिल रहा है, ठीक है, ये वाला, ये देखिए, ये देखने को मिल रहा है अठारह सौ रुपये का, मतलब अठारह सौ रुपये के लेवल को ब्रेक नहीं किया, उसी को सपोर्ट बनाया जहाँ पर ये ओपन हुआ, ये देखिए उसी को सपोर्ट बनाया और स्टॉक में क्या यहाँ पर कंफर्म हो जाता कि यहाँ पर ब्रेक नहीं हुआ, रिकवरी आई, नया कैंडल देखने को मिला, ठीक है, वो नया कैंडल देखने को मिला अठारह सौ दस रुपये, अठारह सौ पंद्रह रुपये से, तो वहीं पर कंफर्म हो गया तो दोस्तों कि अब ये स्टॉक में नई तेज़ी देखने को मिलेगी। तो आप देख सकते हो ये नई तेज़ी देखने को मिली है, ठीक है। एक बार फिर से अठारह सौ रुपये का लेवल ब्रेक किया, उसको होल्ड किया, ठीक है, फिर अठारह सौ चालीस रुपये का लेवल एक बार फिर से मैं यहाँ पर ब्रेक किया जो पहले ब्रेक करके आया था, ठीक है, देन उसके बाद उसको होल्ड भी किया दोस्तों, ठीक है। तो ये है स्टॉक में इस प्रकार की रिसर्च। तो हम स्टॉक को क्या करेंगे, ये तेज़ी का हम भी फ़ायदा उठाएंगे कल की डेट में अगर आती है तो, और स्टॉक को बाय करके चलेंगे। तो चलिए target and stop loss update करता हूँ। तो दोस्तों आशा करता हूं आप लोगों को इस स्टॉक के चार्ट पे भी कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। इसी प्रकार से आप भी रिसर्च करके दोस्तों एक अच्छी खासी पोजीशन बना के ट्रेड कर सकते हो, ठीक है। तो चलिए आप लोगों को मैं अपडेट करता हूं दोस्तों इसका लेवल्स। तो कल की डेट में अगर आप लोग दोस्तों स्टॉक को बाय करेंगे तो लगभग स्टॉक को हम बाय करेंगे अठारह सौ इक्यावन रुपये के लेवल से। टारगेट की अगर मैं बात करता हूँ तो दोस्तों आप लेके चलेगा करीबन अठारह सौ पैंसठ रुपये का, ठीक है। आप लोगों के लिए चौदह पॉइंट का टारगेट रहने वाला है। बाकी नीचे जो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दिया दोस्तों, वहाँ पर आप लोगों को सभी चीज़ें अपडेट करते हैं। अगर आप लोग अभी तक ज्वाइन नहीं हुए तो जाके फ्री ऑफ कॉस्ट ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि वहाँ पर Nifty Banknifty stock option के लेवल आप लोगों को फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किए जाते हैं, ठीक है। और मैं एसएल की अगर मैं बात करता हूँ तो दोस्तों आप एसएल लीजिएगा अठारह सौ पैंतालीस रुपये का, मतलब आप लोगों के लिए छः पॉइंट का यहाँ पर क्या है दोस्तों एसएल है, और लगभग आप लोगों के लिए यहाँ पर चौदह पॉइंट का टारगेट है, ठीक है। पीईएल और रिलायंस ये दो बेहतरीन टिप्स है कल के लिए दोस्तों, जो आप लोगों को बाय करके चलनी है, ठीक है। तो आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया तो दोस्तों प्लीज़ लाइक जरूर करिएगा, क्योंकि दोस्तों आप लोगों के लिए काफ़ी मेहनत हम करते हैं, ठीक है। तो आप अगर लाइक करोगे तो हमारा काफ़ी मोटिव बढ़ेगा, ठीक है। तो वीडियो को आप क्लोज करते हैं, तो थैंक यू दोस्तों।